नमस्कार, Palm Blog में सभी मित्रों का स्वागत है। आज हम जानेंगे कि हथेली में क्या चिन्ह होते हैं जिसे हम देखकर ये पता लगा सकें कि व्यक्ति एमएलए, MP पार्लियामेंट में बैठेगा, चुनाव लड़ेगा, जीतेगा और पार्लियामेंट में बैठेगा। आरंभ करता हूँ। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। सबसे प्रथम व्यक्ति का अंगूठा बहुत शानदार होना चाहिए, मजबूत। जब मांसल अंगूठा होता है तो ऐसा जातक अपने अधिकार के प्रति बड़ा सजग रहता है और एक पॉलिटिशियंस को होना भी चाहिए, क्योंकि कब उसे लड़ना है, कब उसे विपक्ष में बैठना है, कब विपक्ष की चालों को समझना है, तो व्यक्ति अपने अधिकार के प्रति सचेत होगा तो मांसल अंगूठा जरूर होना चाहिए। अंगूठा नीचे से, नीचे वाला जो हमारा पोरवा होता है अंगूठे का, ये ऊपर वाला है, ये नीचे वाला है, तो नीचे वाला पोरवा बहुत भरा हुआ और मांसल होना चाहिए। नीचे से भरा अंगूठा यही दिखाता है कि व्यक्ति अपने अधिकार के प्रति सचेत है और वो लड़ सकता है। तो हक के लिए लड़ना और हमारी जो फाइटिंग स्पिरिट है वो हमें मांसल अंगूठा दिखाता है। दूसरा चिन्ह हम देखते हैं, दूसरा चिन्ह गुरु का पर्वत देखिए, और ये उसकी उंगली, उंगली सीधी हो लंबी हो, सीधी हो और लंबी हो, और अगर अनामिका रिंग फिंगर से ये बड़ी हो तब तो बहुत अच्छा साइन होता है। अगर ये बड़ी होती है अनामिका से तब तो ये दूसरा साइन जो है ये बहुत शुभ होता है। तो अगर गुरु पर्वत की उंगली लंबी है, व्यक्ति को लीडरशिप की क्वालिटी देती है। यदि थोड़ी सी शनि पर्वत की तरफ मुड़ जाए तो और अच्छा, क्योंकि यही कसक पैदा करती है चीज़ों को सीखने की। राजनीति में हमें, पॉलिटिक्स में नेता लोगों को हर समय कुछ ना कुछ दिमाग चलता रहता है, नए-नए मुद्दे आते रहते हैं और उनका ज्ञान उस हिसाब से उन अपना आ, क्या बोलना है, किस प्रकार उसको पेश करना है, उसके संबंधित क्या बातें होंगी, ये सब समझने में बहुत मदद करती है। तो गुरु पर्वत की उंगली मुड़ी लंबी हो और अगर ऊपर से थोड़ी सी मुड़ी हुई होती है तो ये बहुत अच्छा होता है। गुरु का पर्वत बहुत श्रेष्ठ होना चाहिए, बड़ा आकार लिया हुआ हो, और कुछ अगर दिव्य साइन है, जैसे जैसे इस मॉडल हाथ में हम देख रहे हैं एक मछली है, मछली है या त्रिभुज बना हुआ है, त्रिभुज हो या वर्ग का साइन हो, या फ्लैग का साइन हो, झंडे का साइन हो, तो इसमें हमें लाभ मिलता है। गुरु का पर्वत पे अगर ये दिव्य साइन है, क्योंकि एक जो नेता है बनना चाह रहा है उसका ज्ञान तो होना ही चाहिए, आसपास क्या घटित हो रहा है, जर्नल अवेयरनेस में क्या-क्या चीज़ें देश में चल रही है, स्टेट में क्या चीज़ चल रही हैं, क्षेत्रीय स्तर पे क्या चीज़ चल रही हैं। तो गुरु के ये दिव्य साइन अगर होंगे तो समझने में मदद करेंगे, वो अपने आप को अपडेट रख पाएगा नॉलेज से। तो गुरु का पर्वत भी श्रेष्ठ होना चाहिए। अब मैं एक बहुत अच्छा आपको एक एंगल बता रहा हूँ। देखिए, अगर हम अंगूठे को खोलते हैं हथेली के बाहर, ठीक है, अंगूठे को यदि हम नीचे की तरफ जब झुकाएंगे हथेली से दूर, तो ये वाला जो एंगल है, ये, ये वाला जो एंगल बनेगा ये 90 डिग्री यानी कि 90 डिग्री से ज़्यादा होना चाहिए। तो यानी कि आप जब अपनी उंगली खोलेंगे और अंगूठा, तो वो इस तरीके से बन जाए, ऐसा बन जाए नीचे, तब ये 90 डिग्री से ज़्यादा का एंगल हुआ। तो अंगूठा जब खुलने पर 90 डिग्री से ज़्यादा का कोण बनाए गुरु उंगली से मिलकर, ये है गुरु उंगली। और अंगूठा खोल, एक बार मैं फिर से दिखा देता हूँ आपको ड्रॉ करके। अंगूठा जब आप खोलेंगे तो यहाँ से जो एंगल बनेगा वो 90 डिग्री का नहीं, 90 डिग्री से ज़्यादा का होना चाहिए जब अंगूठा खुलेगा। ये बहुत गजब साइन है। अगर ऐसा साइन है अंगूठा 90 डिग्री से ज़्यादा खुल रहा, तो ये राजनीति में ले जाने का एक बहुत प्रधान और प्रथम साइन होता है ये। इसे मित्रों आप नोट कीजिए। आइए चौथे पे बात करते हैं। चौथा ये है हमारी छोटी उंगली, जिसे हम जिसे हम आखिरी उंगली, छोटी उंगली भी कहते कनिष्ठा कहते हैं। कनिष्ठा और उसके नीचे बनने वाला पर्वत बुध होता है। तो कनिष्ठा उंगली इतनी बड़ी हो कि वो रिंग फिंगर के प्रथम पोरवे से ऊपर आ जाए या वहाँ तक पहुँच जाए। जिस जातक जो पाल, जो पॉलिटिक्स में जाना चाहते हैं और उनकी उंगली अगर छोटी है तो कृपया नाखून बढ़ा ले, नाखून यहाँ तक बढ़ा ले, इससे लाभ होगा। ये जब प्रथम पूर्वे को छू जाती है, हमारी ये रिंग फिंगर है, ये कनिष्ठा, जब कनिष्ठा बढ़कर इतनी लंबी हो जाती है कि वो प्रथम पूर्वे तक आ जाए रिंग फिंगर के, राजनीति के योग बनाती है, बहुत अच्छे योग बनाती है। बुध पर्वत पर इस प्रकार की अगर लकीर है, खड़ी हुई लकीर है, तो ये बताती है कि व्यक्ति में वक्ता, वक्ता होने का जो गुण है वो बहुत सॉलिड है। और अगर एक राजनेता है, नेता है, यदि वो अच्छा वक्ता नहीं है तब वो आगे नहीं बढ़ सकता, उसका विस्तार नहीं हो सकता। तो उसे बुध पर्वत से वक्ता होने की वाणी की क्षमता, मिलती है। तो ये है हमारे बुध का पर्वत और ये हमें वाणी देता है। तो ये वाले पर्वत पे अगर लाइनें हों खड़ी हुई तो व्यक्ति को एक अच्छा कुशल वक्ता भी बनाती है। तो बुध का पर्वत अच्छा होना चाहिए, बुध की उंगली भी लंबी होनी चाहिए। आगे चलते हैं। यदि बुध के पर्वत और ये है चंद्र का पर्वत, यदि कोई रेखा इन दोनों को ज्वाइन कर दे, हमारे बुध के पर्वत को और चंद्र के पर्वत को कोई रेखा अगर ज्वाइन कर दे, लंबी लंबी रेखा से ये दोनों जुड़ जुड़ जाएँ, तब हम इसे निश्चित योग राजनीति का कहते हैं। क्योंकि चंद्रमा है मन की शक्ति, हमारा नेटवर्क, हमारा काम करने का तरीका। हम कोई भी काम जब करते हैं तो पहले मन में सोच लेते हैं, और बुध है हमारी वाणी, तो सोचना और बोलना, नीचे से चंद्रमा से हमें मिलता है सोचना और ऊपर से मिलेगा हमें बोलना। तो बुध और चंद्रमा की युति बड़ी कारगर होगी। ये हुआ हमारा चौथा पॉइंट। अब देखिए, एक लक लाइन, चाहे वो यहाँ से निकले, चंद्र से निकले या शुक्र से निकले या केतु से निकले या लाइफ लाइन में से ही कहीं से निकल जाए, एक निर्दोष लक लक लाइन होना चाहिए। जैसे इस मॉडल हथेली में बनी है, यहाँ केतु से निकली है और बिल्कुल सीधी होते हुए शनि पर्वत पे पहुँची है। तो शनि पर्वत पे निर्दोष पहुँच जाए लक लाइन, व्यक्ति की मेहनत ही कम कर देती है। ऐसे व्यक्ति किस्मत वाले होते हैं, नसीब वाले होते हैं, और जो नसीब वाला होता है उसी की किस्मत में टिकट, चुनाव, निर्वाचन और पार्लियामेंट होती है। तो एक लक लाइन होना ही चाहिए, बहुत अच्छी, निर्दोष, जितनी कम कटी फिटी हो। यदि लक लाइन पे कोई मछली का साइन बन जाए, कोई वर्ग का साइन जैसे इस हथेली में बना हुआ है, तो इस इस उम्र में जहाँ जहाँ वो बनेगा उस उस उम्र में उसको राजनीतिक दृष्टि से फ़ायदा होगा। लक लाइन बिना कटी फिटी होनी चाहिए, क्योंकि लक लाइन के कट जाने से नसीब खराब हो जाता है। फिर हमको बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती है, नसीब वाला काम ख़त्म हो जाता है, और राजनीति जो है वो कहीं ना कहीं लक से और नसीब से भी जुड़ी हुई होती है।
ये होती है पांचवा साइन हम बात करें, ये होती है हमारी लक लाइन, माफ़ कीजिए लाइफ लाइन, जीवन रेखा। यदि इसके ऊपर कुछ ऐसे प्रोजेक्शन दिख रहे हैं आपको, इसको हम प्रोग्रेस लाइन भी कहते हैं और ये राहु की लक लाइन भी होती है। प्रोग्रेस लाइन हम इसको भी बोलते हैं, यहाँ पे भी होती है। लेकिन अगर इस जीवन रेखा पे ऐसे छोटी-छोटी ऊपर की तरफ निकलने वाले प्रोजेक्शन हो, तब व्यक्ति को अंतराल से, आयु अंतराल से कुछ ना कुछ एक अच्छी चीज़ें उपलब्ध कराते हैं और वो नियमित भी होती है। अगर ये लाइनें आपकी नियमित है, ऐसी खड़ी हुई, तब भी आपको प्राप्ति नियमित होती रहेगी। ऐसी लाइन उन राजनेताओं के हाथ में होती है जो तीस साल, चालीस साल, पच्चीस साल एक लंबा खेल खेलते हैं वो लोग राजनीति में। कई बार हारते हैं, कई बार जीतते हैं। अब हम बात करते हैं सूर्य रेखा की। सूर्य रेखा, ये, ये है सूर्य का पर्वत। उंगली सीधी हो तो बहुत अच्छा होता है, और यदि एक कम से कम एक सूर्य की लाइन, ये सूर्य का पर्वत है, कम से कम एक लाइन हो, और वो लाइन जो हो सूर्य की, वो कम से कम हमारी हार्ट लाइन को काट कर इतनी लंबी तो होना ही चाहिए। तो एक राजनीति का बहुत बढ़िया योग बनता है। ये रेखा जितनी लंबी होती जाएगी, ये रेखा जितनी लंबी होती जाएगी, उतनी प्रबलता राजनीतिक योग में बढ़ती जाएगी। वो माइंड लाइन को क्रॉस करके नीचे आ जाए, ये लक लाइन को भी क्रॉस करके, और अगर लाइफ लाइन से जुड़ जाए, ऐसी सूर्य रेखा अगर लाइफ लाइन से जुड़ जाए तो भी बहुत लाभ मिलता है, तो भी बहुत लाभ मिलता है। क्योंकि सूर्य रेखा अगर इतनी बड़ी होगी तो आप पार्लियामेंट में जाके बैठोगे। तो सूर्य का पर्वत बहुत निश्चल होना चाहिए, कम से कम एक लाइन हो, दो हो अच्छा, और लाइन हमारी हार्ट लाइन से नीचे आ जाए, कम से कम इतनी बड़ी होना ही चाहिए। चलिए अब हम एक आखिरी चिन्ह पे बात करेंगे। यदि ये होता है राहु का क्षेत्र, मित्रों अगर राहु प्रसन्न हो जाए तो रा-, राहु वो दे सकते हैं हमको जो सब पर्वत मिलकर, सब पर्वत और ग्रह मिलकर हमें नहीं दे सकते। तो राजनीति में अगर कोई व्यक्ति जा रहा है तो उसका राहु का क्षेत्र बहुत क्लियर होना चाहिए, साफ हो, सुथरा हो। अब अगर हम इस मॉडल हथेली में देखें तो ये है हमारे राहु का पर्वत।
तो अब यहाँ से जब अगर लक लाइन जब गुजर रही है तो बीच में कोई राहु रेखा ना काटे या कम से कम न्यूनतम तरीके से काटे। ऐसा ना हो कि बहुत सारा डेटोरेशन कर दीजिए। अब जैसे इस मॉडल हथेली में देखें तो देखिए एक राहु की रेखा है जो काट के लक लाइन को काट दिया है और आगे बढ़ती हुई बुध पर्वत पे पहुंच गई है। यदि ऐसी रेखा हो, राहु रेखा कौन सी होती है? जो मंगल और शुक्र पर्वत से निकलती है, जो हमारी लाइफ लाइन को काट देती है और मध्य क्षेत्र में आ जाती है। राहु की लाइन कहलाती है, नकारात्मक ऊर्जा देती। लेकिन यदि किसी पर्वत पे पहुंच जाए तो उस पर्वत को वो दस हज़ार गुना बढ़ा देती है, दस हज़ार गुना उसकी क्षमता को। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक राहु की रेखा यहाँ से निकली है और इसने लाइफ लाइन को काटा और फिर लक लाइन को काटा, फिर माइंड लाइन को काटा और बुध पर्वत पे चली गई। तो इसने जो नीचे तीन लाइन काटी हम उसे कटा हुआ नहीं मानेंगे। राहु की लाइन अगर किसी पर्वत पे पहुंच जाती है तब हम उसके पीछे जितनी लाइनें उसने काटी है हम उसको नहीं देखते हैं, वो कटी हुई नहीं मानी जाती है। फिर राहु और बुध की युति हो रही है ऐसी हथेली में, तो जब राहु और बुध की हथेली में ऐसी युति हो जाती है तो बोलने की क्षमता में विस्फोटक वृद्धि होती है, व्यक्ति ज्वालामुखी बन जाता है और अनावरत अमूमन वो घंटों तक बातें कर सकता है, बोल सकता है। पार्लियामेंट में जाने के लिए, एमएलए बनने के लिए, एमएलसी बनने के लिए ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है। आशा करता हूँ आज मैंने जो आपको हथेली में राजनेता बनने के जो चिन्ह बताए हैं वो आपको अच्छे लगे होंगे और आपने जो समय निकाल के मेरा चैनल देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको मेरा मूल्यांकन पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। बने रहिए, स्टे ट्यून्ड।